नमस्ते दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आज के वीडियो में जिसमें मैं आपसे बात करने वाला हूँ टेसला के पारे में जी हाँ आप सभी ने इस कपनी का नाम जरू सुना होगा अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दू टेसला इलेक्ट्रिक विहिकल मानुफेक्चर करती है साथ ही सोलार पेनल्स और सोलार रूफटाइस भी बनाती है लेकिन आज हम सिर्फ टेसला की कार्स के बारे में ही बात करने वाले है नो ऐसे फेक्ट में आपको बताने वाला हूँ जो सायद ही आपको पता हो चलिए वीडियो को आरब करते है फेक्ट नमबर वन जुलाई 2003 में टेसला मोटर की स्थापना की गई थी अर इस कपनीका नाम अमेरिका के मसहूर इलेक्टिकल एंजिनियर निकोला टेसला को टिबूट देने लिए टेसला मोटर रखा गया था जबकि बाद में टेसला मोटर को सेफ टेसला नाम से बदल दिया गया फेक्ट नमबर 2 इलोन मस्क नहीं है टेसला के ओरिजनल फाउंडर चीहा सायद आपको जानके हैरानी हो लेकिन ओरिजनली जुलाई एक 2003 में मार्टिन इबरहड और मार्क टर्पेनिंग ने टेसला मोटर की स्थापना की थी इन दोनों ने CEO और CFO के रूप में टेसला मोटर में अपनी सेवाय दे थी बाद में 2008 में इलोन मस्क को कपनी का CEO बनाय गया जिसके बाद टेसला मोटर की काया पलट गई टेसला की सबसे फेली कार जो हाईवे पे चली थी फर्स्ट लीगल इलेक्टिकल कार वो थी टेसला रोडस्टर जिसको 2008 में बनाय गया था ये बेसिकली एक टू डोर स्पोर्ट कार थी जो एक बार चार्ज करने पर 393 किलोमेटर की रेंज दे देती थी टेसला रोडस्टर 2020 के नाम वीश्टो की सबसे फास्टेस इलेक्रिक कार का भी रेकोड है जी हा। टेसला रोडस्टर 1.9 सेकन में 0.60 माईल परतियावर की स्पीड पकल लेती है जबकि 4.2 सेकंड में 0 से 100 माइल पतियावर की रफ्तार पकल लेती है जो कि एक बहुती सांदार बात है फेक्ट नमबर 5 टेसला के सबी कार्ष बिलकुल आपके मोबाइल और लेपटोप जैसी ही है जी हाँ ये कार्ष में भी लेपटोप की तरह ही स्लिप मोड आता है और फ़ोन और लेपटोप की तरह इसमें software update भी मिल जाते है अगर आपके पास टेसला की कोई भी कार है तो आप अपने फ़ोन और लेपटोप की तरह उस कार का software भी अपडेट कर सकते है फैक नमर 6 ओपन पेटन्ट अगर आप टेसला का अपनी की टेकनोलोजी और उनकी पेटन्ट और डीजन का उप्योग करते हैं तो टेसला आपके खिलाप कोई लीगल एक्षन नहीं लेगा चीहां ज्यादतर का अपनी टेकनोलोजी और अपनी डीजन पेटन्ट किसी को यूज नहीं करने देते लेकिन टेसला के सीओ एलन मस्क के अनुसार दुनिया को इलेक्टिकल विहिकल की और प्रेरिद करने के लिए लगबग सभी पेटन्ट को पब्लिक के लिए उपन कर दिया है जो कि टेसला को वेख खास कपनी बनाती है फेक्ट नम्मर साथ टेसला की लगबग सभी कार्ष में आपको बहार से आने वाले बैक्टिरिया और वाइरस से बचाती है इन कारों में HPA Filteration System से बाहर से आने वाली परदोसित हवा, बेक्टिरिया और वायरिस को फिल्टर करके साफ हवा आपकी कार में आने देती है जिसे आपकी सलामती चरूर बनी रहती है Fact No.8 Tesla Model 3 टेसला की सबसे पोपिलर कार है पूरे विश्व में 2017 के बाद यह कार विश्व में सबसे ज़्यादा पोपिलर इलेक्टिक कार है 2020 में टेसला Model 3 सबसे ज़्यादा बिकने वाली इलेक्टिक कार बनी थी रिपोर्ट के नुसार 3,65,240 यूनिट टेसला Model 3 के 2020 में सेल हुए थे और 12% इस कार का मार्केट सेयर रहा था फेक नुमर 9 विश्व की सबसे सुरक्षित कार का रेकोड भी टेसला के नामी है जिहां नेशनल हाइवे, ट्राफिक सेफटी, एड्मिनिटरिशन के द्वारा 2019 में टेसला Model 3 को टॉप सेफटी पिक प्लस एवर से समानित किया गया था इससे पहले टेसला Model X और टेसला Model S के पास सबसे कम इंजरी होने वाले की संभावनाय होने वाली कार का भी रेकोड सामिल है तो बस दोस्तो यही था आज के वीडियो में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूले और आप कोई ऐसे टेसला के बारे में जानते हो तो कमेंट बोक्स में जरूर बताइए अगर आप ऐसे है वीडियो देखना चाहते हो तो आज ही हमारी यूटूब चेनल को सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद